खबर उत्तर प्रदेश के जनपद मथुरा से है, जहां पे लूट और चोरी की घटनाएं थमने का नाम नहीं ले रही हैं। लुटेरों के दिन प्रतिदिन हौसले बुलंद होते जा रहे हैं, जिसके चलते चोर और लुटेरे लूट और चोरी की वारदात को बेखौफ होकर अंजाम दे रहे हैं। ऐसा ही मामला जनपद मथुरा के फरह क्षेत्र में एक शराब के ठेके में हुई लूट का सामने आया है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। cctv कैमरे से लिए गए वीडियो में लुटेरे लूट की वारदात को अंजाम देने से पहले शराब के ठेके के अंदर सो रहे सेल्समैन को बुरी तरह से पीट रहा है। सेल्समैन के बेहोश होने पर लुटेरा नकदी और शराब की बोतलें लेकर फरार हो गया। यह घटना गुरुवार की रात की बताई जा रही है। मिली जानकारी के मुताबिक जनपद मथुरा के फरह शाहपुर रोड पर अंग्रेजी शराब का ठेका है। सेल्समैन प्रतिदिन की तरह ठेके के अंदर ही सोता है। गुरुवार की शाम वह ठेके का दरवाजा हल्के से बंद करके अपना खाना लेने बाहर चला गया। उसी दौरान एक युवक ठेके के अंदर दाखिल हो गया और चारपाई के नीचे छिप गया। रात करीब दस बजे वह बाहर निकला और चारपाई के ऊपर सो रहे सेल्समैन पर ताबड़तोड़ हमला कर दिया और उसे बेहोश कर दिया। लुटेरे ने सेल्समैन पर ईंट, पत्थर और जमकर डंडे बरसाए। सेल्समैन के बेहोश होने के बाद लुटेरा तीन चार दिन की बिक्री का कैश और कुछ शराब की बोतल लेकर निकल गया। यह सारी घटना cctv में कैद हो गई। ठेका संचालक की तहरीर और cctv फुटेज के आधार पर पुलिस मामले की जांच कर रही है। मथुरा से अमित शर्मा की report, news hub Bharat.